दोस्तों, जैसा कि आपने सुबह की शॉर्ट वीडियो में देखा कि इस वीडियो को हम तीन पार्ट में लेके आएंगे, हैशटैग स्टूडियो 1 2 3 इस तरीके से, जो कि आपके शॉप के लिए और आपके बजट के हिसाब से बेस्ट प्रिंटर होगा, वही प्रिंटर हम बताने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा बिना स्किप किए और देखिए आपके शॉप के लिए कौन सा सूटेबल प्रिंटर रहेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
सब्सक्राइब करें Mr. Creative Devang चैनल को, दबाएं बेल के आइकन को, ऑन करें ऑल नोटिफिकेशन ताकि हमारी सभी वीडियोस का अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। और ये चीज़ बिल्कुल फ्री है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं।
तो दोस्तों शुरू करते हैं हैशटैग हैज स्टूडियो वन का वीडियो। इस वीडियो में हम बात करेंगे Epson L810 अपने पहले प्रिंटर के बारे में। इसकी कीमत करीबन तैंतीस हज़ार के आसपास है। इस वीडियो में हम तीस हज़ार से चालीस हज़ार के बीच की वैल्यू वाले प्रिंटर भी ही लेंगे, इससे ऊपर या कम नहीं लेंगे। दोस्तों इसका हमने रिव्यू वीडियो अपने चैनल पर नहीं दिया है। अगर आप इसका रिव्यू वीडियो चाहते हैं तो मुझे कमेंट करें, मैं इसके बारे में ज़रूर वीडियो बनाऊंगा। ये भी एक अच्छा प्रिंटर है, बहुत ही बेस्ट प्रिंटर है आपके फ़ोटो स्टूडियो के लिए। इसके बाद हम बात करने वाले हैं एक बेस्ट प्रिंटर के बारे में जिससे आप अपना मिनी लैब या Photo Studio कुछ भी खोल सकते हैं। उस प्रिंटर का नाम है Epson L1800। जी हाँ दोस्तों, ये एक बॉर्डरलेस बेस्ट प्रिंटर है जिससे आप मिनी लैब या Photo Studio खोल सकते हैं। इसका रिव्यू का हमने वीडियो बनाया है अपने चैनल पर, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, ऊपर आई बटन में दिया गया है। स्टूडियो खोलो या मिनी लैब, मैंने labprinter के नाम से इसे पहले ही दे दिया है। ये labprinter के नाम से जाना जाता है। तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा और नहीं अच्छी लगी हो तो डिसलाइक कीजिएगा। और इस प्रिंटर का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। ये एक बहुत ही बेस्ट प्रिंटर है, इसका फुल रिव्यू हमने किया हुआ है, तो आप जाके हमारे चैनल पर देख सकते हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है, इसका बाय लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में है। और हमारा सेकेंड जो वीडियो आने वाला है हैज स्टूडियो 2 का, उसमें आप देख सकते हैं, वो भी एक बेस्ट वीडियो रहने वाला है, क्योंकि आपके बजट के हिसाब से हमने इसे तीन पार्ट में डिवाइड किया है। इसकी कीमत सैंतीस हज़ार के आसपास है और इसमें हैज स्टूडियो 2 में पंद्रह हज़ार से तीस हज़ार तक के प्रिंटर्स के बारे में बताऊंगा। दो तीन प्रिंटर मैं आपको सजेस्ट करूंगा जो आप अपने लैब या स्टूडियो के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।